वेलकम टू कुकिंग शुकिंग विद प्रिया आज मैं आपको खास रेसिपी यानि कि पाउ गाना बताऊंगी जो कि हम बिना इस्ट के बिना बेकिंग पाउडर बिना बेकिंग सोडा के बनाएंगे यह रेसिपी बहुत ही अच्छी और फटा फट बन जाती है पाउ को हम बि तेल बन यहां पर लिए है ठिस्पूर फकर बिस सब्सक्राइब अब डाल लिए है नंवक को अच्छे से हमें चानके लेना है बस्दा कर देत। इंड यहां पर अबम एसमें डही डाल देंगे अम्हार्ट अच्छा से मिक्स कर लेते हैं अब इस तरह थे rito सब्सक्रण हैं थोड़ा थोड़ा करके हमें इसमें पाणी करना है हमें इसका सक्त डो ही लगाना है तो हम थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें पानी एड करेंगे डो को इस सावा का पानी जो हमारा इसमें लगा है तो सभी को हम अच्छे से mix करके इसको हम 10 मिनट तक हमें इसको मत्थना है चिकना करना है यह और सोफ्ट हो जाएगा हम इस तरह इसको मत्थेंगे जब आप देख सकते हैं इतना हमारा जो डो है सोफ्ट हो गया है अब इसमें 2 टेबल स्पून तेल लेट करना है जो कि हमने लि आछी तरह से पूरा चीए चुनटना हमें अच्छे चुनतना है इसे मिक्स अधना पूरा तेल ऑच्हेस में मिक्स होना चाहिए प्रम Hatgg books with or about making my कश्ब हो रहे हैं साथ से आर्प से आज़ गूतने के बाद यू और बिल्पूल सोफ्ट हो गया है हमें हिस्स तरह का डो रखना हैं तो अब हम इसको बेक करेंगे का इस वट्तन में वनाना म्फत वे ग्त्रीज आपके पास इस तरह का का बर्तन नहीं है के एक पी अ कि मैंत कर लिया है तो चलिए अब हम पर तो इसको दस मिनट के लिए प्री हीट करना है तो इसको भम ढखके रख देंगे यह प्री हीट होता है तब तक हम बॉल्स पना कर पाउ तयार कर लेते हैं अब जो यह हमने डो लगा है इसको में बराबर एकवल भाग में डिवाइट करना है तो ज़रा सा मैंने हाथ पे तेल लगया है और इस तरह हम इसको बिल्कुल बराबर कर लेंगे तो इसकी में बड़ी बड़ी बना लूँगी तो यहां पर हमारी पांच लोई बनी है अब एक लोई को हम उठाएंगे और इस तरह हाथ से दबाते हुए इसको हमें गोल जो है बन का शेप देना है तरह जो पा तो इसमें अब हम रख देते हैं इसी तरह हम दूसरा भी करेंगे इस तरह हमें इनको दूर दूर ही रखना है है कि इसको भी अब हम रख देते हैं इस तरीके से अगर हम बनाएंगे तो हमें आटे को फॉर्मिट करने के जुरूत नहीं है अब जो हमने दूद लिया है उससे हम ताव को उपर से अच्छे से गरीज कर लेंगे इस तरह सब्सके कोमें अच्छे से गरीज करना है ऐसा करने से पाव अच्छे सिखेंगे उपर से कलर भी अच्छा आएगा और उपर से सुके सुके भी नहीं लगेंगे तो इस तरह मैं जो दूद से इनको ग्रीज कर रही हूं तो चलिए अब इनको बेक कर लेते हैं डखकन आटा लेंगे हम इसको बहुत सावधानी से करना है क्योंकि बहुत गरम हो गया है तो दिरे से हम इसमें रख देते हैं और इसको अब हम ढग देंगे और 20-25 मिनट तक हमें इने मीडियम फ्लेम पे ही इने हमें बेक करना है जब 20 मिनट हो जाएंगे तो हम इनको चेक करेंगे आदा गंटा हो गया है तो चलिए बहुत चेक कर लेते हैं बाहर से दीखे रहा है कि पाव हमारे जो सीख चुके हैं तो इसको हम बड़े ध्यान से उठाएंगे बहुत गरम है आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है कितने अच्छे जो हमारे पाव सीख गए हैं और फूल के भी डबल हो गए हैं अब हम निकाल लेंगे तो बड़ी ही साउधानी से हमें इने पकड़ के निकालना है तो पाव पर अब हम बटर ये घी लगा लेते हैं जिससे बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी पाव जो हमारे चमकने लग जाएंगे इस तरह सबी पे मैंने अच्छे से लगा लिया है अब अभी ये दरब है तो हमें क्या करना है एक गिल्ला कप्रा लेना है गिल्ले कप्रे से हम इसको ठक कर आदे गंटे के लिए रख देते हैं तो गिल्ले कप्रे से अब हम ढख देते हैं और आदे गंटे बाद हम इसको द तो अब हम कॉपरा हटा लेते हैं अधितना अच्छा कलर नहीं है और फूल के भी जो ही दुगुने हो गए हैं पहले जब लेग्य दूक्त हैं पाव को हम पाव भाजी पाव मसाला या फिर चाय के साथ हम खा सकते हैं सभी को बहुत पसंद आते हैं लिला कॉपरा इसली लगय जाए तो बिल्कुल सोप्त हो जाएं कि जब गरम रहते हैं धीरे धीरे जो से थंडे होते जाएंगे तो अपने आप इस उप्त होते जाते हैं उमीद है आपको मेरी रेसिप जरूर पसंद आई होगी पाव पनाते सर्में हमें इतना ही ध्यान रखना है कि इसका जो लगाएं दूसरा जब हम इनको बेक करेंगे तो मीडियम फ्लेम पर ही हमें इनको बेक करना है मेरे और भी वीडियो देखने के लिए उपर आई बटन पर क्लिक करके आप उन्हें देख सकते हैं लेदि आप मुझे फेस्बूक इंस्टाग्राम या ट्विटर पर फोलो करना चाहते ह तो डिस्क्रेशन पर दियेगे लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फोलो कर सकते हैं टेंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो आपका दिन शूब रहे